कहानी शीर्षक, Maa tu Maa hi ti है दिन भर की थकी हारी। वो औरत जैसे ही झुग्गी में घुसी, सामने बैठे उसके शराबी पति ने आवाज दी, आ गई चल, जल्दी से बीस रुपए दे, तीन दिन से गला सूखा पड़ा है। बिना जवाब दिए पानी पीने आगे बढ़ी तो फिर बोला, साली सुनती नहीं है, जल्दी कर। औरत बोली, पैसे नहीं है मेरे पास। शराबी बोला, झूठ बोलती है, सारा दिन बाहर थी। अच्छा दस ही दे दे किसी से, दो घूंट लेकर पी लूंगा, कहा ना काम नहीं मिला। औरत बोली, बस फिर कया, बेजान शरीर में जान आ गई, अंदर का पुरुष जाग गया और लगा मर्दानगी दिखाने औरत को लातो घूसों से पीट कर मारता रहा, गालियां देता रहा और वो बेचारी पिटती रही। ये सब चारपाई के नीचे छुपा उसका पांच साल का बेटा सिसकते हुए देखता रहा। औरत सोच रही थी, मां कहती थी पति परमेश्वर होता है, उसका घर ही तेरा घर है। मायके से लड़की डोली में जाती है और ससुराल से अर्थी पर, कब की मर जाती, पर बेटे के लिए जीना है। चार छापासम घंटे तक पीटकर जब शराबी थक गया तो बड़बड़ाता सो गया और वो रात भर रोती रही दर्द में। सुबह उसका बेटा बोला, मां मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, सबने फीस जमा सबने फीस जमा करवा दी मुझे छोड़कर। कल मास्टर जी ने मुर्गा बनाया था, आज छड़ी डीढ़ी से पीटेगे। मां बोली, मेरे लाल तू स्कूल में ना पीटे, इसीलिए तेरी मां रात भर पीटती रही। ले बीस रुपए फीस के पेटीकोट के घेरे से निकाल कर देकर बोली। बेटे की आंखें खुशी से चमक उठी। वो रोती मां के आंसू पोंछकर बोला, मां जब मैं पढ़ लिख कर बड़ा हो जाऊंगा ना, तब कभी तेरी आंखों में आ ये आंसू नहीं आने दूंगा। मां ने रोते हुए बेटे को गले से लगा लिया। दोस्तों, दुनिया की हर मां अपने बच्चों के लिए हर तरह का दुख दर्द उठाती है उसके भविष्य के लिए, ताकि बड़ा होकर वो एक कामयाब इंसान बने, मेरी, आपकी, हम सभी की। मगर कुछ एक बच्चे बड़े होकर उसके किए बलिदानों को भूल उसे बोझ समझते हैं और ये समझते हैं वो मां को पाल रहे हैं, वो भूल वो भूल जाते हैं नौ महीने कोख में और तीन साल तक सीने से चिपकाकर और हमेशा अपने दिल में रखने वाली मां ना होती तो वो शायद कभी जन्म भी नहीं ले पाते।